न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। हम आज चर्चा करेंगे जो बालाकोट में हमने एयर स्ट्राइक्स किए हैं, उसकी जो सैटेलाइट इमेजरी निकली है, तस्वीर निकली है, उसका मकसद, उसका मतलब क्या है, और इसको बात करने के लिए हम रघुनंदन से बात करेंगे। रघु, ये जो बात आई है कि सैटेलाइट इमेजरी अभी वो प्लैनेट लैब्स की तरफ से दिया गया है, रॉयटर्स ने इसका पब्लिश किया है, ये काफ़ी डिटेल सैटेलाइट इमेजरी है जिसमें एक मीटर के निचले रेजोल्यूशन मिलता है। सो इसको हाई रेजोल्यूशन सैटेलाइट इमेजरी कह सकते हैं।
बिल्कुल।
इसके मुताबिक बालाकोट के में जो मदरसा जैश ए मोहम्मद के मदरसा थे, उस पर ख़ास कोई बॉम्बिंग के नुकसान नहीं दिखाई पड़ रहा है। तो इसीलिए सवाल आया है कि सचमुच हमने क्या बमबारी की और उस पर कितना नुकसान हुआ। ये 300, 600, 400 जो हम ढेर करने की बातें कह रहे हैं, जो फॉरेन सेक्रेटरी गोखले साहब की पहला इंटरव्यू से शुरू होता है, उसका सच्चाई कहाँ तक है?
देखिए, पहली बात तो ये है कि वायुसेना ने भी ये स्पष्ट कर दिया है कि वहाँ पे लोग मरे नहीं मरे, कितने मरे, इसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते।
एयर मार्शल धनवा ने इसको कहा है।
एयर मार्शल धनोआ ने कहा खुद। तो अगर वायुसेना के पास इसके एरियल तस्वीरें हैं जो हवाई जहाज़ ने ली होंगी या सैटेलाइट के तस्वीरें हैं, तो उसमें शायद एक तो बिल्डिंग में क्या हुआ वो दिखे, और दूसरा अगर वो उसी टाइम के खींचे हुए तस्वीरें होंगी तो शायद उसमें कुछ लोग का इधर उधर भागना वो भी शायद दिखे। पर इसके बारे में एक मीटर रेजोल्यूशन में तो आराम से दिखेगा।
हाँ, क्योंकि एक मीटर रेजोल्यूशन में तो दिखाई पड़ जाएगा।
तो पर ये अभी तक खुलासा नहीं हुआ इसका। वायुसेना ने कहा है कि जो भी हमारे पास हैं तस्वीरें वो हमने सरकार को दे दी, अब सरकार के ऊपर है कि वो उसको रिलीज़ करते हैं या नहीं करते
सरकार के पास एनटीआरओ भी है, रॉ में पहले हुआ करता था, एनटीआरओ उसका
भी है, और उसमें मिलिट्री जो सैटेलाइट्स हैं उसके भी तस्वीरें होती हैं, जो सिविलियन सैटेलाइट्स हैं उनकी भी तस्वीरें होती हैं। तो मेरे ख्याल से एरियल फोटोग्राफी, सैटेलाइट इमेजरी की कोई कमी नहीं होगी। आ, बादल होंगे रात में वगैरह वगैरह कुछ भी हो, पर आपके पास काफ़ी कुछ सबूत होगा जो अभी तक आपने अपने कारण से आपने ये तय किया कि हम इसको अभी रिलीज़ नहीं करेंगे। पर जितना और अंतर्राष्ट्रीय सूत्रों से ये निकल के आया है, लग रहा है वो दिखाते हैं कि जो छत है बिल्डिंग का वहाँ पे कुछ डैमेज हुआ है, कुछ छेद से नज़र आते हैं उसमें, जहाँ पे कुछ आग लगने की चिन्ह हैं, तो हो सकता है कि अगर जो बम गिराए गए हैं वो जिसे कहते हैं पेनिट्रेशन बॉम्ब, यानी कि सीधा जाके वो फूटते नहीं हैं, पर वो ज़मीन के अंदर जाके फिर वहाँ पे फूटते हैं। अगर उस प्रकार के बम हो तो वो हज़ार किलो इत्यादि के एक्सप्लोजिव्स के नहीं होंगे, काफ़ी कम के होंगे और डैमेज भी कम होगा। शायद उसके वजह से दीवारें नहीं गिनी होंगी, पर अगर वो वाले टाइप के बम हैं तो उसमें कितने आदमी मरे होंगे, नहीं मरे होंगे, कितना डैमेज होगा, वो भी शायद थोड़ा कम साइड पे होगा, नॉट बाहर के साइड पे। इतना हम अभी तक कह सकते हैं, इससे ज़्यादा आज तक हम कह नहीं सकते क्योंकि वायुसेना ने बॉम्ब के डिटेल अभी तक नहीं बताए और सैटेलाइट इमेजरी ना तस्वीरें हमारे हाथ में हैं।
अंतर्राष्ट्रीय सैटेलाइट इमेजरी जो है उससे ये बात तो जाहिर है कि बहुत बड़ा डैमेज वहाँ दिखाई नहीं पड़ रहा है, <clears throat> खड़े हुए नजर आ रहा है।
बिल्कुल, चार दीवारी अभी तक खड़े होते हुए नज़र आ रहे हैं,
और हिंदुस्तान की पहले की सूत्रों के मुताबिक जो कहा गया था कि वो गैल्वनाइज्ड जीआई शीट के छत थे, उसको रिपेयर कर लिया दो दिन में ख़त्म।
रिपेयर कर दिया हो सकता है।
अब ये इसके बारे में हम कह नहीं सकते, अगर वो रिपेयर कर लिया तो आपको छेद भी नहीं दिखाई पड़ेगा। तो ये सब देखते हुए वहाँ पर कितने लोग मरे नहीं मरे, ग्राउंड रिपोर्टिंग के हिसाब से भी कोई तस्वीर हमारे पास नहीं आ रही है। एनटीआरओ का एक स्टेटमेंट रहा कि 300 मोबाइल वहाँ एक्टिव थे, ये भी सोर्सेस के मुताबिक आई है, क्योंकि 300 मोबाइल्स एक्टिव थे या नहीं वो आप आसमान से नहीं पता कर सकते, उसके लिए आपको कुछ ना कुछ ग्राउंड में आप कुछ मॉनिटरिंग इक्विपमेंट चाहिए।
मुताबिक आए हैं।
ये तो आपका क्लोज रेंज में मॉनिटरिंग इक्विपमेंट चाहिए, तो ये भी लगता है मनगढ़ंत सोर्सेस की बातें हैं।
सिर्फ एक चीज़ है जो, जो आज सुबह तक की खबर के मुताबिक उस इलाके के जाबा टोप के पास जहाँ ये मदरसा है, उसमें जो पहाड़ी सड़क है जो ऊपर जाती है, पाकिस्तानी फ़ौज ने अभी तक वहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय करस्पॉन्डेंट्स वगैरह को जाने नहीं दिया। तो अगर जाने नहीं दिया, कोई कुछ तो कारण होगा कि वो जाने नहीं दे रहे। अगर जैसे पाकिस्तानी फ़ौजी स्पोक्समैन, उनके सरकारी प्रवक्ता कह रहे हैं कि वहाँ पे केवल तीन चार पेड़ गिरे हैं, पाकिस्तान ये सोच रहा है कि अंतर यूनाइटेड नेशंस में जाके भारत के खिलाफ पर्यावरण के ऊपर हमले का एक कंप्लेंट दर्ज करे, इको टेररिज्म, और ये भी कहा है कि वहाँ पे एक कौवा मरा है, तो केवल अगर वो कौवे को भी दिखा देते हैं अंतर्राष्ट्रीय सूत्रों को तो वो भी एक चीज़ होता, पर वो अभी तक रोक रहे हैं।
इको टेररिज्म।
इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ तो हुआ होगा, शायद वो उतना ना हुआ हो जितने हमारे राजनीतिक लोग उसको ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के बोल रहे हैं और हो सकता है उतना कम भी ना हुआ हो जो पाकिस्तानी फौजी और सरकारी तत्व कह रहे हैं।
पर उन्होंने पहले रॉयटर्स को जारी दिया था जहां पर वो कह रहे कि जंगल में स्ट्राइक्स हुए थे, जहां पर कुछ उन्होंने दिखाया भी है <clears throat> मदरसा तक नहीं।
हुए थे वहाँ तक, पर वो नीचे ऊपर मदरसा तक नहीं गए,
और वो अभी भी है कि पाकिस्तान फौज मदरसा को अभी तक जैश ए मोहम्मद मदरसों को कब्जा अपने कब्जे में ले लिया है और ये एक जैश ए मोहम्मद के लीडरशिप को भी उन्होंने अरेस्ट किया है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो वो तो अलग कहानी है, अलग कहानी है।
बिल्कुल वो अलग का।
पर अगर हम ये एयर स्ट्राइक्स पे वापस आते हैं तो आप जो कह रहे थे कि बॉम्ब जो इस्तेमाल किया है, पहले हमारे पास ये खबर थी जो सोर्सेस के मुताबिक, पब्लिकली कुछ नहीं कहा गया था, सोर्सेस के मुताबिक था कि वो स्पाइस पॉड्स थे और हज़ार केजी के लेज़र गाइडेड बॉम्ब्स थे।
हज़ार के जी, बिल्कुल
तो अब ये जो भी है, इस सैटेलाइट इमेजरी के बाद साफ है कि हज़ार केजी के तो लेज़र गाइडेड बॉम्ब्स नहीं हो सकते।
बिल्कुल नहीं हो सकता,
और सोर्सेस, अगेन सोर्सेस की तरफ से ये कहा जा रहा है 50 से 70 केजी की म्यूनिशंस थी।
समथिंग लाइक।
तो यहाँ भी कोई साफ तस्वीर नहीं है हमने इस्तेमाल क्या किया है। और आखिरी बात आपको ये कहना चाहूँगा, चाहे Indian Air Force हो चाहे पाकिस्तानी एयरफोर्स है, दोनों ने अगर एस्केलेशन को एक हद तक ले जाने दिया, उसके बाद वो जाना नहीं चाहते, तो ये लॉजिक बनता है कि दोनों ज़्यादा डैमेज नहीं चाहते थे, कम से कम इंसान की जान की। तो पाकिस्तान के मुताबिक उन्होंने लॉक किया डिफेंस टारगेट्स को, मिलिट्री टारगेट्स को, लॉजिस्टिक्स टारगेट्स को, पर एम्प्टी ग्राउंड में उन्होंने अपने मिसाइल दागे। और ये भी हो सकता है कि हिंदुस्तान ने भी पाकिस्तान के अंदर जाके बमबारी करने की काबिलियत दिखा दिया, एक डेमॉन्स्ट्रेटिव एक्शन किया, but actually loss of lives, लोगों की मरने का, कैजुअलिटीज़ का उनके भी इरादा नहीं था। ये भी एक सपोजिशन हो सकता है।
मैं मेरा तो मानना है कि यही आ, अनुमान अगर लगाया जाए तो यही सही अनुमान होगा कि सामरिक रूप से आ, क्यों बालाकोट में ये बमबारी की, कितना किया नहीं किया। मुझे लगता है इसको करने का मकसद एक तो राजनीतिक दल को अगर आप छोड़ दें कि भाजपा क्या कहती है, सरकार क्या कह रही है, चुनाव को मन में रखते हुए वो क्या आ, कह रही है, सामरिक रूप से अगर वायुसेना के साथ बैठ के जो तय हुआ है तो वायुसेना ने जाके ये दिखाया है कि अगर अगली बार ऐसे चीज़ हो तो भारत यहाँ तक एक्शन लेने के लिए तैयार है और क्षमता रखती है कि पाकिस्तान के अंदर, केवल पीओके के अंदर नहीं, पाकिस्तान के अंदर जाके भी हम मार सकते हैं। ये क्षमता और तैयारी हमने दिखा दी। मेरे ख्याल से सामरिक रूप से यही है, चाहे वो उसमें कुछ डैमेज हुआ हो, कितने आदमी मरे हो, नहीं हुए, मकसद ये था मेरे ख्याल से, और वो दिखा दिया। उसके बदले में पाकिस्तान ने भी दिखा दिया कि अगर आप कह रहे हो कि ये एक, जिसे अंग्रेज़ी में कह रहे हैं न्यू नॉर्मल, कि आइंदा से भारत इसके लिए तैयार है और हो सकता है अगली बार भी कुछ अगर घुसपैठी कुछ चीज़ें हों तो भारत वापस जाके वहाँ पे मार सकता है। तो पाकिस्तान ने कहा अगर आप आके मार सकते हो तो हम भी उसके खिलाफ आके एक्शन आपके यहाँ भी आके मार सकते हैं। तो ये उन्होंने उनका भी न्यू नॉर्मल उन्होंने भी साबित कर दिया।
तो उनका न्यू नॉर्मल वहाँ पर भी उन्होंने स्थापित कर दिया।
अब इसमें खतरा ये है, अगर अब न्यू नॉर्मल एक झगड़े के तौर पे, फौजी एक्शन और रिएक्शन के तौर पे न्यू नॉर्मल अब एक ऊंचे स्तर पे हो रहा है, तो इसके अंदर भी एक खतरा है कि अब तो न्यू नॉर्मल हो गया कि आपने जाके अंदर मारा, अगला न्यू नॉर्मल होगा कि आप पांच जगह मारोगे तो वो भी पांच जगह मारेंगे, अगला होगा कि आप दस जगह मारोगे वो दस जगह मारेंगे, फिर उसके आगे तो न्यू नॉर्मल वो भी बनता है कि न्यूक्लियर की बात आएगी। तो मेरे ख्याल से ये जो एस्केलेशन किया है भारत ने, उसके अंदर एक खतरा इनबिल्ट है, एक बना हुआ है उसके अंदर कि अगर आप उसको चढ़ाएंगे अगले लेवल तक तो ख़तरा ये होता है कि ये चढ़ते रह के ये आगे आगे और बढ़ता रहे और उसके अंदर जंग का ख़तरा है ही।
और जंग के साथ साथ दोनों न्यूक्लियर वेपन्स देश हैं, तो सिर्फ हमारे साउथ एशिया का खतरा नहीं बल्कि पूरे विश्व का खतरा है।
दोनों न्यूक्लियर देश हैं और बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, इसके साथ एक जुड़ी हुई चीज़ और है कि ये न्यू नॉर्मल भारत ने दिखाया कि चलिए हमने पाकिस्तान के अंदर जाके बॉम्ब गिराया, क्षमता रखते हैं और हम तैयार हैं। पर इसके इसको देख के अमेरिका हो, यूरोप हो, अन्य देश हो, वो भी इसमें हैरान हैं, डरे हुए हैं कि भाई कहीं यहाँ पे एक युद्ध की तरफ ना बढ़े। तो वो जल्द से जल्द दो तीन दिन के अंदर उन्होंने यहाँ पे ठंडा करने का काम आ, किया आ, उसमें। और शायद भारत का ये भी मंशा थी कि इससे पाकिस्तान के ऊपर जैश ए मोहम्मद इस प्रकार के जो आतंकवादी ग्रुप हैं कि उन पे एक्शन ले, इसके लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे भी दबाव पाकिस्तान पे बने।
तो हो सकता है ये एक पॉजिटिव एक अचीवमेंट है भारत के लिए, पर इसका एक उल्टा पहलू भी है और वो है कि जितना आप अंतर्राष्ट्रीय ग्रुप्स को, ख़ास करके साम्राज्यवादी देश जैसे अमेरिका है, जिन्होंने खुद अलकायदा और उसके समर्थक जितने आतंकवादी ग्रुप्स हैं उनको पैदा किया, उनको सपोर्ट किया, उनको आप आमंत्रित करते हैं, तो आप एक तरह से Kashmir के इशू को लेके भी आप उनको आमंत्रित कर रहे हैं कि आप इसमें आइए और दखल कीजिए। जो भारत एक तरफ कहता है कि ये हमारी विदेश नीति नहीं है,
हम सिर्फ हिंदुस्तान पाकिस्तान इंडिया के बीच में और किसी के बीच में नहीं है, और हम तो कहते हैं इंटरनल इशू है।
हम पाकिस्तान और इंडिया के बीच में कर रहे हैं, बट जितना अभी तक पाकिस्तान और भारत के बीच में पिछले 20-25 साल में मुठभेड़ हुई है, कारगिल से लेके आज तक, वो ये दिखा रहा है कि जितना भी आपके बीच में मुठभेड़ होता है, भारत की भी कोशिश ये रहती है कि वो अमेरिका के पास जाके या अंतर्राष्ट्रीय अन्य देशों के पास जाके कहते हैं आप जल्दी आइए और पाकिस्तान और उनको ठंडा कीजिए और इस झगड़े को जल्दी से सुलझाइए। क्योंकि भारत और पाकिस्तान के बीच में कोई ऐसा मैकेनिज़्म नहीं है जिसको कि हम मान के चलें कि इसके वजह से हम इसको कंट्रोल कर पाएँ। तो कंट्रोल करने के लिए हम भी चाहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय
पर खतरा लघु इस पे ये जो आती है कि हम चाहते हैं टेरर इंटरनेशनलाइज्ड हो <clears throat> उसमें मध्यस्थता बाहरी देशों की हो, सिर्फ साम्राज्यवाद देश नहीं, Saudi Arabia को भी हम बुला रहे हैं सुलह करने के लिए।
और Kashmir ना हो,
और ये लोग टेरर इंटरनेशनल की जो बात अब कर रहे थे <clears throat> ये उनमें पूरे तरह से जुड़े हुए थे, सिर्फ उस वक्त नहीं जबकि वहाँ रशिया, सोवियत यूनियन अफगानिस्तान में थी, इसके बाद भी दूसरे जगहों पर भी इनके एक पूरा इसके साथ इनके एक तालमेल रहा है। इसके बाद वर्ल्ड ट्रेड टावर्स गिरने के बाद भी सीरिया में, इराक में एक इनकी सांठगांठ रही है। तो ये देखते हुए आप एक तरह तो उनको ही आप कह रहे हैं मध्यस्थता करने के लिए, दूसरी बात आप समझते हैं कि टेरर इंटरनेशनलाइज्ड होगा पर Kashmir इंटरनेशनलाइज्ड नहीं होगा, ये जो है दूसरे मुल्क इतना आसानी से मानेंगे नहीं, वो कहेंगे हम मध्यस्थता कर रहे हैं पर आपको Kashmir भी विवाद करना है। और ये जो हम कह रहे हैं Kashmir में हम कुछ बात नहीं करेंगे, सिर्फ पाकिस्तान और टेरर करेंगे, ये लगता है कि इंटरनेशनल स्तर पे ये चलाना मुश्किल है।
ये चलेगा नहीं, बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है।
धन्यवाद।
इसमें आखिर आखिर में मैं एक चीज़ ये कहना चाहता हूँ, अभी तक जितनी चर्चा हुई है वो बालाकोट में भारत के वायुसेना ने क्या किया इस पे बात हुई है। जो पाकिस्तान ने उसके खिलाफ जो चंद दिनों के बाद एक्शन लिया, मेरे ख्याल से वो हमने अगले दिन ही वो हमने बहुत कम एनालाइज किया है कि ये हमारी रक्षा की क्षमता, defence preparedness, security along the border, इसके बारे में क्या दर्शाता है, उसके बारे में भी मुझे लगता है कि एनालिसिस होनी चाहिए कि जितना हम कह रहे हैं कि देखिए हम इतनी आसानी से पाकिस्तान के अंदर घुसे, उतनी ही आसानी से पाकिस्तान भी तो आपके यहाँ घुसी, तो इसके बारे में भी मेरे ख्याल से सोचना बहुत ज़रूरी है।
अगले दिन ही। धन्यवाद रघु हमारे साथ होने के लिए और हमको बताने के लिए इसकी पूरी पिक्चर जो है इंडिया पाकिस्तान की इस जंग का जो हवा चली थी उसको समझाने के लिए और इसकी लार्जर स्ट्रेटेजिक इश्यूज जो हमारे सामने है उसको रखने के लिए। आज न्यूज़ क्लिक पे इतना ही, देखते रहिएगा न्यूज़ क्लिक।